सल्मान खान ने जहां सरोज खान की मदद करते हुए उनसे ये वादा कर दिया था कि अब से सरोज सल्मान के साथ काम करेंगी तो वहीं अब आपको बता दे कीस पर सरोज खान ने एक और बड़ा खुलासा किया है सरोज खान ने बताया कि कैसे सलमान खान ने उन्हें एक बड़ी जिम्मेदारी दी है सरोज ने बताया कि सलमान खान की भांजी अलीजा अगनी होतरी अगले साल फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू करेंगी अलीजा अगनी हूतरी को ट्रेन करने की जम्मेदारी सलमान ने सरोज को ही दी सरोज खान ही अलीजा को पूरे तरीके से ट्रेन करेंगी क्लासिकल डान्स के साथ साथ बाकी डान्स फॉम में भी अलीजा डेब्यू से पहले ट्रेन होंगी और इतना ही नहीं अलीजा अगनी होतरी को बॉलेफुट में डेब्यू से पहले आक्शन भी सिखाया जा रहा है कबरे तो ये भी है कि सल्मान खान अपनी भांजी की प्रोग्रेस पर खुद नजर रख रहे हैं और सल्मान के ही प्रोडक्शन हाउस से उनकी भांजी का डेब्यू होगा वहीं कहा जा रहा है कि सल्मान खान फिल्हाल दो लोगों के लिए स्क्रिप्ट तलाशने में लगे हुए है पहले तो अपने बॉडिकार छेरा के बेचे टाइगर की और दूसरा अपनी भांजी अलीजा की इन दोनों के लिए सल्मान खान दबंग 3 के बाद सल्मान खान इन दोनों के लिए स्क्रिप्ट फाइनल करेंगे तो लीजिये सलमान ने तो सरोच को जम्मेदारी देती है और इसके आगे भी सलमान ने सरोच को अपने प्रोडक्शन हाउस से जुड़ने का ओफर दे दिया है यानि कि सल्मान खान का प्रोडक्शन हाउस जो भी फिल्में बनाएगा उनमें कोडियोग्राफ पर सरोच खान हो सकती है पाइनल कट एंटरेंटमेंट डेस्क